नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। दोस्तों मैंने आज ये रिवाइंड किया है एक साढ़े सात एच पी का three phase submersible motor, Taro Texmo नाम की ब्रांड का ये मोटर है। और इसके बारे में मैं कुछ बताना चाहता हूँ, इसका डेटा थोड़ा सा नोट कर सकते हो। और इसको रिवाइंडिंग करने का तरीका सेम होता है, जैसे कि 24 स्लॉट की ये मोटर है और पिच है 10 12, 1 से 10 1 से 12। तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे आधा सेट यहाँ पे डाला हुआ है। एक सेट के अंदर 4 कॉइल हैं, टोटल तीन सेट इसके अंदर इंस्टॉल होते हैं। आरपीएम होते हैं 2880। और फिर कोई भी मोटर हो, टेक्समो की हो, किसी भी ब्रांड की मोटर हो, इसी तरह से रिवाइंड करते हैं 24 स्लॉट वाली को। और कनेक्शन होते हैं इसमें स्टार, 24 स्लॉट वाली को सेम तरीके से रिवाइंड करते हैं। और डेटा थोड़ा अलग होता है, तो इसका डेटा मैं बता देता हूँ। यहाँ पे मैंने 8 स्लॉट छोड़ के यहाँ पे कॉइल डाली है, 1 से 10 1 से 12 के अंदर। इस मोटर के अंदर दोस्तों मैंने टोटल यहाँ पे फिर एक सेट डाला है, 4 कॉइलों से एक सेट बनता है। और सभी के अंदर समान टर्न होते हैं, सभी सेट के अंदर हर कॉइल में 20-20 टर्न होते हैं। 20 से लेके आप 24 तक भी आप बढ़ा सकते हैं। वैसे कंपनी 20 से 22 टर्न देती हैं, तो इसके अंदर मैंने 20 टर्न किए हैं 13 के गेज से। 13 का तार है इसमें, ठीक है, one three, one three single रहेगा और कनेक्शन होंगे इसके स्टार। और कॉइल का नाप आप स्टेटर के हिसाब से ले सकते हैं। मोटर में छोटी कॉइल का माप आपको लेना होता है, उसके बाद बड़ी कॉइल का जो गैप होता है वो अपने आप बनता चला जाता है फर्मे के हिसाब से। दोस्तों ध्यान से देख लीजिए, सबसे पहले सबसे छोटी कॉइल डाली है हमने 8 स्लॉट छोड़कर 1 से 10 में, फिर उसके ऊपर एक बड़ी कॉइल, ठीक है, 1 से 12 में, फिर छोटी कॉइल हमने डाली दूसरी साइड लेफ्ट साइड 8 स्लॉट छोड़कर 1 से 10 में, फिर उसके ऊपर 1 से 12 में हमने कॉइल डाली है। तो पहला सेट डला है हमारा इस तरह से, और टोटल स्लॉट भरे हैं 4 और 4 8, ठीक है, 8 स्लॉट यहाँ पे हमारे भरे हैं और 16 स्लॉट हमारे बच गए हैं। तो 3 सेट डालेंगे बिल्कुल इसी प्रकार। अब अगला सेट आप देखिए कैसे हमने इंस्टॉल किया है। दोस्तों मैं इसका पूरा कंप्लीट वीडियो बनाना चाहता था, लेकिन मेरे पास कोई कैमरा पकड़वाने पकड़ने वाला नहीं था फ़िलहाल, और स्टैंड पे भी मैं इसकी वीडियो नहीं बना पाता था, इसलिए मैंने छोटे-छोटे यहाँ पे इसका वीडियो से वीडियो लिए हैं। तो यहाँ पे फिर मैंने देख लिया अगला सेट का जो कॉइल डला, 4 भरे हुए आ, कॉइल जो है चार भरे हुए स्लॉट छोड़ने हैं, चार भरे खाली स्लॉट छोड़ने हैं, चार खाली चार भरे हुए स्लॉट छोड़ के आपको अगले सेट की कॉइल इंस्टॉल करनी है एक से दस के अंदर। फिर उसके ऊपर जस्ट इस ऊपर वाले स्लॉट में एक से बारह में इंस्टॉल करनी है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। आप खाली लेफ़्ट भी छोड़ सकते हो, राइट भी छोड़ सकते हो। और कागज़ आपको पेपर तार डालने से पहले आपको पेपर लगाना होता है। एक पेपर तो स्लॉट के अंदर होता है, दूसरा पेपर तारों की सेफ्टी के लिए बाद में इसको निकाल लिया जाता है। जैसे कि मेरी पिछली समर्सिबल वीडियोस जो है उसमें आपने देखा है। दोस्तों इस तरह से आपको कम्प्लीटली यहाँ पे हमने दो सेट यहाँ पे डाल दिए हैं, तो आपको अच्छे से दिख रहा होगा। और जो सेट्स होते हैं उसके जो कॉइल्स होते हैं वो बिल्कुल ही आमने सामने होंगे। सबसे पहले सबसे छोटा कॉइल डलता है, फिर उसके बड़े बड़ा कॉइल उसके ऊपर डलता है, फिर छोटा डलता है, फिर बड़ा डलता है। एक बार लेफ़्ट डलता है, एक बार राइट डलता है, इस तरह से डलता है। छोटा कॉइल बड़ा कॉइल लेफ़्ट, फिर राइट में छोटा कॉइल बड़ा कॉइल, इस तरह से डलता है। तो यहाँ पे टोटल आठ स्लॉट यहाँ पे बचे हैं और तीसरा सेट भी इंस्टॉल यहाँ पे कर देते हैं हम। एक सेट आठ स्लॉट खाता है और यहाँ पे हमारे छः तार निकल आए हैं। इसके स्टार कनेक्शन का वीडियो हमने पहले भी छोड़ रखा है और एक छोटा सा वीडियो हम फिर भी बना देंगे। तो हमारी rewinding यहाँ पे कंप्लीट है इसके कनेक्शन और इसको फिट करने की एक छोटी सी वीडियो का पार्ट हम देंगे। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।